Hello बच्चों, आज हम Class-9 की बुक Moments का lesson 5 the happy prince पढ़ेंगे और इसके ऑथर हैं Oscar Wilde. See, the happy prince was a beautiful statue. He was covered with gold. He had sapphire for eyes and ruby in his sword. Why did he want to part with all the gold that he had and his precious stone? तो यहाँ पर हैप्पी प्रिंस जो है, हम आपको बता दें कि एक स्टैचू है, ठीक है। एक राजकुमार था जो हमेशा जब वो जीवित था तो बहुत ही खुश रहा करता था, और जब उसकी डेथ हो गई तो उसका हैप्पी प्रिंस के नाम से उसकी शहर के बीच में एक स्टैचू लगा दी गई, एक मूर्ति लगा दी गई, और उसकी जो बॉडी थी जो स्टैचू की, उसको पूरा सोने की परत से ढक दिया गया, सोने से। और, अ, बाकी क्या-क्या होता है तो हम इस लेसन में पढ़ेंगे। So the happy prince was a beautiful statue. Happy prince जो है एक बहुत सुंदर सी मूर्ति थी। He was covered with gold, और वो जो था मूर्ति वो पूरा सोने से ढकी हुई थी। He had sapphires for eyes. Sapphire होता है बच्चों नीलम, एक बहुत प्रीशियस स्टोन होता है, रत्न होता है नीलम, नीले रंग का होता है। तो उसकी आइज़ की जगह वहाँ पर नीलम लगे हुए थे। And a ruby in his sword, और उसकी स्वार्ड होता है तलवार को कहते हैं, और उसकी तलवार में रूबी लगा था, लो लाल रंग का माणिक होता है, लाल रंग का रत्न, तो उसमें तलवार में रूबी लगा हुआ था, माणिक। Why did he want to part with all the gold that he had and his precious stones? वो पार्ट होता है टू गिव, देना। तो वो अपना जो है जितना उसके पास सोना और जितने भी प्रीशियस बहुत बहुमूल्य रत्न थे, स्टोन थे, वो क्यों दे देना चाहता था, हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। High above the city on a tall column stood the statue of the happy prince. He was gilded all over with thin leaves of fine gold. For eyes he had two bright sapphires and a large red ruby glowed on his sword hilt. अब see the difficult word first. Gilded होता है बच्चों कि कवर्ड विद, है ना, ढका हुआ। सफायर्स मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि नीलम होते हैं, एक रत्न होता है नीले रंग का, रूबी लाल रंग का रत्न होता है, माणिक कहते हैं जिसको, और स्वाड तलवार को कहते हैं, और हिल्ट होती है उसका हैंडल, जहाँ से तलवार को पकड़ते हैं ना, उसको हैंडल उसका जो है वो हिल्ट होता है। तो देखिए, high above the city on a tall column, column होता है खंबे को कहते हैं, स्तंभ को। तो एक लंबे से खंबे पर शहर में एक stood the statue of the happy prince, statue जो थी हैप्पी प्रिंस की स्टैचू थी। He was gilded all over with thin leaves of fine gold, और एक अच्छी क्वालिटी के सोने का उसके ऊपर कवर चढ़ा हुआ था, है ना, पूरे मतलब सोने की परत लगी हुई थी पूरी स्टैचू पे। For eyes he had two bright sapphires, और उसकी आंखों के जगह नीलम लगे हुए थे। And a large red ruby glowed on his sword hilt, और उसकी तलवार के हैंडल पे जो है लाल रंग का माणिक चमकता था। One night there flew over the city a little swallow. His friends had gone away to Egypt six weeks before, but he had stayed behind. Then he decided to go to Egypt too. अब see the difficult words. Swallow होता है, एक चिड़िया होती है छोटी सी, अबाबील है ना, उसको हिंदी में कहते हैं। और इजिप्ट एक जो मिस्र देश है जहाँ पर पिरामिड होते हैं, आप लोगों ने सुना होगा, वर्ल्ड फेमस, तो वो उसको इंग्लिश में इजिप्ट कहते हैं, जहाँ पर दुनिया की सबसे बड़ी नदी नाइल है, है ना। So one night there flew over the city a little swallow, और एक रात को वहाँ पर छोटी सी शहर के ऊपर, उस शहर के ऊपर एक छोटी सी चिड़िया उड़ रही थी। His friends had gone away to Egypt six weeks before, और उस चिड़िया के जितने दोस्त थे, और देखिए चिड़िया को हिज कहा है उसने, है ना। यहाँ पर वह जन, जन, जनवरी जनरली जानवरों के लिए it use करते हैं, लेकिन यहाँ पर हिज कह रहा है, है ना। सो जानवरों पक्षी दोनों के लिए। तो यहाँ और उसके दोस्त तो थे छः हफ्ते पहले इजिप्ट मिस्र के लिए उड़ गए थे, but he had stayed behind, लेकिन वो पीछे छूट गया था। Then he decided to go to Egypt, और उसने भी डिसाइडेड किया, डिसाइड किया कि वो भी मिस्र जाएगा, इजिप्ट जाएगा। All day long he flew, और पूरा दिन वो उड़ा। And at night time he arrived at the city, और रात के समय वो उस शहर पहुंचा जहाँ पर वो हैप्पी प्रिंस की मूर्ति लगी थी। Where shall I put up, ठीक है, पुट अप का मतलब है कि मैं कहाँ रहूँगा, स्टे, मैं कहाँ रुकूँगा, कहाँ स्टे करूँगा, कहाँ लिव, है ना, कहाँ रहूँगा। He said I hope the town has made preparations, और वो बहुत ही ह्यूमर है यहाँ पर, खुद ही हंसता है कि मुझे आशा है कि शहर ने मेरे लिए व्यवस्था की होगी, तैयारी की होगी, कुछ ना कुछ प्रिपरेशन की होगी मेरे लिए। वो अपने ऊपर ऐसे ही हंसता है, मजाक की बात है। Then he saw the statue on the tall column, फिर एक लंबे से खंबे पे, स्तंभ पे उसने वो मूर्ति देखी हैप्पी प्रिंस की। आप देख रहे हैं नीचे खम-, बड़ा सा खंबा है, देखिए घर छोटे लग रहे हैं, और देखिए शहर के बीचों बीच में ये हैप्पी प्रिंस की मूर्ति है, ठीक है। और उसका बॉडी जो है पूरी सोने की है, और तलवार का हैंडल में माणिक लगा हुआ है, और आंखों में सफ़ायर लगे थे, नीलम। और ये देखिए अबाबील चिड़िया है, सालो। I will put up there, और मैं यहाँ पर रहूँगा, मूर्ति को देख के कहता है। He cried it's a fine position with plenty of fresh air, ये बहुत अच्छी जगह है और बहुत बहुत ज़्यादा ताज़ी हवा भी है यहाँ पर। So he alighted just between the feet of the happy prince. Alighted होता है उतरा, है ना, डिसेंड, और वो जो हैप्पी प्रिंस की मूर्ति थी उनके पैरों के बीच में उतरा है, ठीक है। देखिए जो जूते के पास का एरिया है ना, यहाँ पर रहने की सोची उसने, दोनों पैरों के बीच में। I have a golden bedroom, और उसने कहा कि अरे वाह, मेरा तो सोने का बेडरूम है, सोने का कमरा है। क्यों ऐसा कह रहा था? क्योंकि पूरी मूर्ति सोने की बनी हुई थी। He said softly to himself, और उसने ये बहुत धीरे से अपने आप से कहा, एज ही लुक्ड राउंड, और जब उसने चारों तरफ देखा, and he see the next page, Prepare to go to sleep, और उसने तैयारी करी सोने की अपनी। But just as he was putting his head under his wing a large drop of water fell on him. और जैसे ही आप लोगों ने कभी चिड़िया को देखा है कि अपना सर बिल्कुल जब सोते हैं तो अपना बिल्कुल अंदर घुसा लेते हैं पंखों के बीच में, है ना, पंख ढक लेते हैं। तो जैसे ही उसने अपने पंख जो थे के अंदर अपना सर रखा, एक लार्ज ड्रॉप ऑफ वाटर, एक बड़ी सी बूंद उसके ऊपर गिरी। What a curious thing, ये क्या चीज़ है, कितनी अजीब सी चीज़ है। What a curious thing, he cried, उसने कहा। There is not a single cloud in the sky, the stars are quite clear and bright and yet it is raining. एक भी आसमान में एक भी बादल नहीं है, सारे तारे जो है बिल्कुल बढ़िया चमक रहे हैं साफ, and yet it is raining, फिर भी बारिश हो रही है। The another drop fell, फिर एक और बूंद गिरी। What is the use of a statue if it can not keep the rain off. तो इस स्टैचू के क्या मतलब है अगर ये बारिश को नहीं रोक सक रोक सकती। उसने कहा है रेन ऑफ मतलब कि अगर वो बारिश, उसने जो है मूर्ति के नीचे प्रोटेक्शन लिया था ना पैरों के पास, तो उसको लग रहा था मूर्ति होने के बाद भी बारिश से नहीं बच पा रही, क्या फ़ायदा इस मूर्ति का। I must look for a good chimney pot, हमको जो था हमको एक अच्छा सा चिमनी देखनी चाहिए, है ना। चिमनी होता है ना, जैसे खाना जब बनाते हैं तो उसका धुआँ निकलता है ऊपर से, आप लोगों ने देखा होगा, बड़ी सी चिमनी होती है, तो उसके अंदर हमें को अपने रहने की जगह ढूंढनी चाहिए थी। And he determined to fly away, और उसने उड़ने का वहाँ से आ, सोचा कि वहाँ से हटो चले, यहाँ पर तो पानी आ रहा है। But before he had open his wings a third drop fell, और वो अपने इससे पहले कि वो उड़ती अपने पंख खोलती और तीसरी बूंद वहाँ पर गिर गई। एंड he looked up, और उसने ऊपर देखा, and saw, ah what did he see, और उसने उसने क्या देखा। अब आगे देखिए, what did he सी के नीचे। The eyes of the happy prince were filled with tears and tears were running down his golden cheeks. कि जो हैप्पी प्रिंस की मूर्ति थी उसकी आंखों में आंसू भरे हुए थे और जो है उसके जो गोल्डन चीक्स थे ना, सोने के गाल जो थे, उसके ऊपर से नीचे बह रहे थे और वो ही टपक रहे थे। His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity. और चंद्रमा की रोशनी में उसका चेहरा जो था उस मूर्ति का इतना सुंदर लग रहा था कि, और वो आंखें में पानी भरा बह रहा था, यानी आंसू बह रहे थे, तो उसका जो छोटी बाबिल चिड़िया थी उसका दिल बिल्कुल दया से भर गया। Who are you, he said, उसने कहा तुम कौन हो। I am the happy prince, और उस मूर्ति ने कहा कि मैं हैप्पी प्रिंस हूँ। Why are you weeping then, तुम अगर हैप्पी प्रिंस हो तो तुम रो क्यों रहे हो, है ना। अगर कोई कहेगा कि मैं हैप्पी प्रिंस हूँ तो भैया तुम रो क्यों रहे हो। उसने पूछा, asked the swallow, you have quite drenched me, तुमने मुझे ठीक ठाक भिगा दिया है। ड्रेंच्ड होता है बिल्कुल भीग जाना।
When I was alive and had a human heart, answered the statue, I did not know what tears were, for I lived in the palace when sorrow is not allowed to enter. और फिर हैप्पी प्रिंस जो है अपने बारे में बताता है कि when I was alive, जब मैं जिंदा था, and had a human heart, और जब मेरे आदमियों वाला दिल था जो धड़कता है, है ना, अभी तो वो मूर्ति बन गया था, तो जब कह रहा था कि जब मेरा एक ह्यूमन हार्ट था मेरे में और जब मैं जिंदा था, I did not know what tears were, तब मैं जानता भी नहीं था कि आंसू क्या होते हैं। फॉर, फॉर माने होता है because, क्योंकि I lived in the palace, मैं एक महल में रहता था, where sorrow is not allowed to enter, sorrow होता है दुख, और जहाँ पर दुख को प्रवेश करने की आज्ञा नहीं थी। My courtiers called me the happy prince, courtiers कहते हैं दरबारी को, और मेरे दरबारी जो थे महल में वो मुझे हैप्पी प्रिंस कहते थे। And happy indeed I was, indeed होता है वास्तव में, और वास्तव में मैं बहुत खुश था। So I lived and so I died, और जब तब मैं जिंदा था, अब मैं मर गया हूँ। And now that I am dead, they have set me up here so high that I can see the ugliness and all the miseries of my city, and though my heart is made of lead, yet I cannot choose but weep. अब सी द डिफिकल्ट वर्ड बच्चों, मिजरी होता है, misery of my city, misery होता है दुख, है ना, और लेड होता है सीसा, एक धातु होती है, है ना, एक, तो उसको लेड कहते हैं। अगलीनेस बदसूरती होती है, ठीक है, note it down. So now I am going to explain it. और फिर है, कहता है कि and now that I am dead, और जब मैं मर गया तो they have set me up here so high, तब लोगों ने मुझे इतना ऊंचा यहाँ पर सेट कर दिया, स्थापित कर दिया, that I can see the ugliness and all the miseries of my city, कि मैं यहाँ से इतनी ऊंचाई से अपने पूरे शहर की बदसूरती और दुखों को देख सकता हूँ। And though my heart is made of lead, हालांकि मेरा जो है हृदय जो है, दिल शीशे का बना हुआ है, क्योंकि वो मूर्ति थी ना, उस पर सोने की परत चढ़ी हुई थी, वाकई वो मूर्ति शीशे की बनी हुई थी। Yet I cannot choose but weep, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता सिवाय रोने के, है ना, और तो कुछ मैं चुन नहीं सकता। What, it is not solid gold, said the swallow to himself. फिर उस अबाबिल चिड़िया ने अपने आप से कहा, क्या ये सॉलिड गोल्ड नहीं है ये मूर्ति, मतलब उस पर मूर्ति पे सोने की परत चढ़ी हुई थी। He was too polite to make any personal remark, और उसने लेकिन कोई भी पर्सनल रिमार्क नहीं किया ना, कुछ पे उस पर ताना कसी नहीं की, क्योंकि वो प्रिंस रो रहा था ना। Far away continued the statue in a low musical voice, और एक बहुत धीमी सी म्यूज़िकल वॉइस में, बहुत ही संगीतमय आवाज़ में उसने कहा कि फार अवे, बहुत दूर, far away in a little street there is a poor house. वहाँ पर एक छोटी सी सड़क पे एक पुअर हाउस है, गरीब का घर है। One of the windows is open, और उसकी उसकी खिड़कियों में से एक खिड़की खुली हुई है। And through it I can see a woman seated at a table, और उस खिड़की के थ्रू, it होता है खिड़की के लिए यूज़ किया गया, और थ्रू it इस उस खिड़की के द्वारा जो खुली हुई थी, मैं एक औरत को देख सकता हूँ जो कि मेज पर बैठी है। Her face is thin and worn. Thin and worn होता है कि उसका जो फेस है, उसका चेहरा है, बहुत थका हुआ है। And she has coarse red hands all pricked by the needle for she is seamstress. Seamstress कहते हैं कि जो लेडी कपड़े सिलती है ना, दर्जिन है ना, एक दर्जी होता है जो लेडी कपड़े सिलती है, उसको सी मिस्ट्रेस कहते हैं। और कोर्स कहते हैं कि बहुत रफ, ठीक है, और प्रिक्ड कहते हैं छिदे हुए, बिल्कुल हाथ छिदे हुए थे, और नीडल सुई होती है। सो, फिर वो बताता है कि I can see a woman seated at a table, her face is thin and worn, उसका फेस बहुत थका हुआ है। And she has coarse red hands, और उसके हाथ बहुत रफ हो गए हैं और लाल हैं हाथ, all pricked by the needle, और सब सुई से छिदे हुए हैं, क्योंकि वो दर्जी कपड़े सिलने का काम करती थी ना, तो हाथ सब सुई से छिद गए हैं। For she is a seamstress, for माने क्योंकि, क्योंकि वो एक दर्जिन है। She is embroidering flowers on a satin gown for the loveliest of the queen's maid of honour. और वो एक सैटिन का, सैटिन एक कपड़ा होता है, उसके गाउन पे एम्ब्रॉयडरी कर रही है, एम्ब्रॉयडरिंग फ्लावर्स, उस पर फूल काढ़ रही है। और for the loveliest of the queen's maids of honour, जो रानी की जो मेड उसके संग चलती है, क्वीन मेड्स ऑफ ऑनर होता है कि जो रानी के संग जो उनकी साथ में चलती है रानी के संग, उसके गाउन के लिए एम्ब्रॉयडरी कर रही है, उसमें फूल काढ़ रही है। To wear all the next court ball, और उसको ये जो है जो नेक्स्ट कोर्ट बॉल होती है, दरबार में पार्टी होने वाली है, बॉल बॉल कहते हैं पार्टी को, तो जो राज दरबार में पार्टी होने वाली है उसकी वो तैयारी कर रही है। In a bed in the corner of the room her little boy is lying ill, और उसके कमरे के किनारे पे उसका छोटा सा लड़का बीमार पड़ा हुआ है। He has a fever, उसके बुखार है। And is asking his mother to give him oranges, और अपनी मम्मा से संतरे मांग रहा है। His mother was nothing to give him but river water, और उसकी मम्मी पर उसके देने के लिए कुछ भी नहीं है सिवाय नदी के पानी के। सो ही is crying, तो इसलिए वो बच्चा जो है रो रहा है। Swallow swallow little swallow, will you not bring her the ruby out of my sword hilt. और वो स्टैचू जो जो थी हैप्पी प्रिंस की, वो उस सोलो से कहती है, अबाबील अबाबील, छोटी सी अबाबील, क्या तुम हमारी जो तलवार की हैंडल में लाल माणिक लगा है उसको निकाल लोगी? Will you not bring her, क्या उसको निकाल के उसको नहीं दे के आओगी? यानी कि उस वो चाहता था स्टैचू मूर्ति जो हैप्पी प्रिंस था कि जो है उसकी तलवार से मा-, लाल माणिक निकाल के चिड़िया उसके उस दर्जी को दिया है, दर्जिन को, है ना, ताकि उसके बच्चा बीमार था और उसके पास कुछ था नहीं खाने को ना सिवाय नदी के पानी के। My feet are fastened, मेरे पैर तो बंधे हुए हैं, to this pedestal and I can not move. Pedestal होता है बच्चों एक रेज्ड प्लेटफॉर्म की ऊंचा उठा हुआ जगह, जहाँ देख रहे थे फोटो में जहाँ पर आपकी वो, अ, एक ऊंची खंबे पे उसकी मूर्ति लगी हुई थी ना, तो कह रहा था मेरे पैर तो बंधे हुए हैं इस पेडेस्ट्रल से, इस ऊंचे स्थान से, और and I can not move, और मैं तो नहीं हिल सकता क्योंकि वो स्टैचू था ना, इसलिए। See the next page. I am waited for an Egypt said the swallow. और अबाबील ने कहा भाई मुझे तो इजिप्ट जाना है, मिस्र जाना है। My friends are flying up and down the up and down the Nile and talking to the large lotus flowers, soon they will go to sleep. और मेरे दोस्त तो जो हैं उस चिड़िया के, अबाबील के, स्वालो के, वो तो नाइल रिवर जो है उसमें वहाँ पर उड़ रहे हैं और लोटस फ्लावर्स जो कमल के फूल हैं उनसे बातें कर रहे हैं, और soon they will go to sleep, और जल्दी वो लोग सो जाएंगे, मुझे तो इजिप्ट जाना है। The prince asked the swallow to stay with him for one night and be his messenger. और रा-, उस प्रिंस की जो मूर्ति थी उसने उसने प्रार्थना की उससे कि एक दिन वो वहाँ पर रुक जाए और उसका दूत बन जाए। मैसेंजर होता है जो मैसेज पहुँचाता है। The boy so thirsty, वो लड़का बहुत प्यासा है, and the mother so sad, और उसकी माँ बहुत दुखी है। He said, ही मतलब स्टैचू, प्रिंस, हैप्पी प्रिंस की स्टैचू ने कहा। I don't think I like boys, अब आंसर the swallow, और आंसर अबाबील ने कहा कि मुझे लड़के पसंद नहीं है, क्योंकि वो लड़का बीमार था ना, तो वहाँ पर पहुँचाने के लिए कह रहा था। तो सोलो ने कहा मुझे लड़के पसंद नहीं आए, मुझे लगता है कि I want to go to Egypt, मुझे, मैं तो इजिप्ट जाना चाहता हूँ। But the happy prince looked so sad that the little swallow was sorry. और लेकिन जो था हैप्पी प्रिंस उसकी बात से इतना दुखी हो गया कि उस सोलो ने भी, अ, बहुत सॉरी फील किया। ये इसका मतलब है कि बहुत काइंड हार्टेड था सोलो भी, ठीक है, वो उसके दिल में भी, चिड़िया के दिल में भी बहुत दया थी। It is very cold here, उसने कहा यहाँ बहुत ठंडक है। He said but he agreed to stay with him for one night and be his messenger. उसने कहा कि यहाँ बहुत ठंडक है, लेकिन वो तैयार हो गया कि वो एक रात रुक जाएगा और उसका मैसेंजर दूत बन जाएगा ना, जो मैसेज पहुँचाए, मैसेज पहुँचा देगा। Thank you little swallow said the prince. और प्रिंस ने कहा thank you. The swallow picked out the great ruby from the prince sword and flew away with it in his beak over the roofs of the town. Beak कहते हैं चोंच को।
और सोलो ने जो थी उसकी तलवार से जो लाल माणिक लगा होता उसको निकाला, पिक्ड किया, उठाया, एंड फ्लू अवे, और उड़ा, with it in his beak, और उसको अपनी चोंच में लेके उड़ा, over the roofs of the town, और शहर की जितनी भी छतें थी उनके ऊपर से उड़ा। और वो कहाँ जा रहा था? उस दर्जिन के घर जा रहा था, वहाँ पर ड्रॉप करने माणिक को। He passed by the cathedral tower. Cathedral कहते हैं, टावर कहते हैं कि गिरजाघर जो होता है ना, कैथेड्रल होता है जो मेन चर्च होती है, है ना, उसकी, उसकी टावर पे, है ना, where the white marble angels were sculptured. और वो एक कैथेड्रल, एक जो बहुत प्रधान गिरजाघर था, चर्च थी, उसके ऊपर से उड़ा जहाँ पर संगमरमर पे परियाँ, परियाँ गड़ी हुई थी ना, स्कल्पचर थी, एंजल्स माने परियाँ और स्कल्पचर थी मतलब गड़ी हुई थी, मार्बल से परियाँ बनी हुई थी। He passed by the palace and heard the sound of dancing, और वो महल के पास से भी पास हुआ, है ना, वहाँ से भी गुजरा और उसने सुना कि वहाँ पर डांस की आवाज़ आ रही है। A beautiful girl came out on the balcony with her lover, और एक सुंदर सी लड़की अपने लवर के संग वहाँ पर बालकनी पे आई। इसने ये भी देखा चिड़िया ने। I hope my dress will be ready in time for the state ball, she said. और उस जो लड़की बालकनी पे आई ना अपने लवर के संग, उसने कहा कि मुझे आशा है कि मेरी जो है ड्रेस जो है, जो रा, राजसी पार्टी होने वाली है उसके लिए तैयार हो जाएगी। I have ordered flowers to be embroidered on it, और मैंने उस पर फ्लावर को फूल कढ़ाई करने के लिए ऑर्डर किया है। But the seamstress are so lazy, लेकिन वो दर्जन इतनी आलसी है, ये लड़की कह रही है जो अपने लवर के संग बालकनी पे आई थी, और ये बात चिड़िया ने ऊपर से सुनी। He passed over the river, और उसने जो है वो नदी के पास से भी, भी गुजरा, and saw the lanterns hanging on the mast of the ships. Lanterns कहते हैं बच्चों लालटेन को, है ना, लालटेन जो जलती रात को रोशनी देती है। और मास्ट होता है बच्चों जो शिप का पाल होता है ना, जो कपड़ा सा बड़ा लगा होता है, जो हवा की हवा की दिश से उससे दिशा तय होती है, तो उसको पाल को कहते हैं, जो पर्दा सा लगा होता है बड़ा सा। तो और उसने देखा कि वहाँ पर जो शिप की जो पाल के पास जो थी लालटेन जल रही थी। At last he came to the poor woman's house, और अंत में वो उस बेचारी गरीब औरत के घर पहुँचा, एंड लुक्ड लुक्ड इन, और अंदर देखा। The boy was tossing feverishly on his bed. Tossing होता है करवटें बदलना, और जो लड़का जो था फीवर में, बुखार में बिस्तर पर करवटें बदल रहा था। And the mother had fallen asleep, और उसकी माँ सो गई थी। She was so tired, वो बहुत थकी हुई थी। In he hopped and laid the great ruby ruby on the table beside the woman's thimble. Thimble होता है बच्चों कि जब जो दर्जी लोग होते हैं जब कपड़े सिलते हैं ना, जो दिन भर सुई का काम करते हैं, तो एक अंगुलिस ताना आता है, है वो उंगलियों में पहन लो तो सुई नहीं चुभती है। कैप, छोटी छोटी कैप जैसा होता है, वो ऊपर जो आपके पोर होते हैं ना, उंगलियों के फिंगर टिप्स वहाँ पर पहन लिए जाते हैं, उससे जो है आपको सुई नहीं चुभती है, तो उसको जो है थिम्बल कहते हैं। तो वो जो है कूदा and laid the ruby, great ruby on the table beside the women's thimble. और जहाँ पर उस औरत का अंगुलिस्ताना रखा था तो उसके पास उसने वो लाल माणिक डाल दिया। Then he flew gently round the bed fanning the boy's forehead with his wings. और, और वो धीरे से जो है लड़के जहाँ जिसकी फीवर था उसके पास गया और अपने पंखों से उसके माथे पे पंखा करने लगा। फैनिंग होता है पंखा करना। How cool I feel said the boy. और जो बेचारा बीमार लड़का था उसने, उसने कहा how cool, कितना अच्छा लग रहा है, ठंडा ठंडा। I must be getting better. And he sank into a delicious slumber. Slumber कहते हैं स्लीप को, नींद को। और वो जो था उसने वो अच्छा फील किया और वो बहुत ही अच्छी सी मीठी मीठी नींद में चल सोता चला गया। सैंक होता है, सैंक डूबने को कहता है, लेकिन यहाँ पर है कि नींद में गहराता चला गया। और उसको लगा कि I must be getting better, कि मैं अच्छा हो रहा हूँ। Then the swallow flew back to the prince, happy prince, and told him what he had done. और फिर वो उड़ के वापस हैप्पी प्रिंस के पास आई वो चिड़िया सोलो अबाबील, और उसने सब बताया कि उसने क्या किया। It is curious he remarked, but I feel quite warm now although it is too cold. और उसने कहा कि वो बहुत ही जिज्ञासु था और बहुत ही कह रहा कि, और चिड़िया ने कहा हालांकि इतनी ठंडक है लेकिन मैं, मैं, मैं थोड़ा गर्माहट महसूस कर रहा हूँ अपने में। और पता है क्यों थी? क्योंकि उसने एक, एक ज़रूरतमंद की मदद की थी, इसलिए उसके बदन में गर्मी थी उसकी वजह से। That is because you have done a good action. और देखिए लिखा भी है यहाँ पर, सेड the Prince. और प्रिंस, प्रिंस ने कहा कि इतनी ठंड के बाद भी तुमने जो तुम्हारे गर्मी महसूस हो रही है बदन में, है, वो इसलिए कि तुमने एक अच्छा काम किया है। And the little swallow began to think and then fell asleep, thinking always made him sleep. और फिर सोलो उसको सोचने लगा और फिर सो गया, क्योंकि सोच, जब वो सोचता था तो उसको अच्छी नींद आती थी। Thinking always made him sleepy, क्योंकि सोचने से उसको नींद आती थी, तो उसने सोचना स्टार्ट किया, सो गया। When day broke he flew down to the river and had a bath. और जब अगला दिन सो डे ब्रोक होता है कि सुबह हुई अगली, तो वो न-, नदी पर उड़ के गया और उसने वहाँ पर नहाया चिड़िया ने। Tonight I go to Egypt. और उसने कहा आज रात को मैं इजिप्ट चला जाऊँगा, said the swallow. And he was in high, see the next page, यहाँ पर देखिए वो जो दर्जिन है, एक देखिए वो, वो गाउन सिल रही है और अबाबील है, उसका लड़का फ़ोटो में देखिए बीमार पड़ा हुआ है। और देखिए यहाँ पर उसका अंगुलिस्ताना रखा, उसने रेड उसके पास में रेड स्टोन रख दिया माणिक का।
ठीक है, so we start. And he was in high spirit at the prospect. He visited all the monuments and sat a long time on top of the church steeple. Steeple होता है बच्चों कि हाई टावर कहते हैं, है ना, जो ऊंची सी इमारत होती है ना, मीनार, उसको कहते हैं स्टीपल। और उसने और उसको आशा थी कि he was in high spirit at the prospect, और उसको आशा थी कि वो शाम को चला जाएगा। और उसने जो है जब उस शहर की सारी मॉन्यूमेंट्स थे, जितने भी ऐतिहासिक इमारतें थी देखने वाली जगह, तो वहाँ पर सबको विज़िट किया और एक बहुत ऊंची सी चर्च की मीनार पे बैठ गया वो चिड़िया, है ना। When the moon rose he flew back to the happy prince. और जब चंद्रमा उगा, है ना, राइज रोज, है ना, पास्ट टेंस है, तो जब वो चंद्रमा उगा तो वो फिर से हैप्पी प्रिंस के पास गया। Have you any commission for Egypt? Commission होता है काम, वर्क। क्या तुम्हें कोई इजिप्ट में काम है? उसने पूछा। He cried, I am just starting, क्योंकि मैं अब बस स्टार्ट कर रहा हूँ, मतलब कि अपनी यात्रा स्टार्ट करूँ, मैं बस जाने वाला हूँ, उसका मतलब है। Swallow swallow little swallow said the prince, will you stay with me one night longer? और उसने कहा, अबाबील अबाबील, छोटी अबाबील, क्या तुम मेरे संग एक रात और रुक जाओगे? I am waited for an Egypt, answer the swallow. Swallow ने कहा, भाई मुझे मिस्र जाना है, मैं मिस्र जाने का इंतज़ार कर रहा हूँ। Swallow swallow little swallow said the prince, far away across the city I see a young man in a garret. और उसने कहा कि सोलो सोलो छोटे से अबाबील, दू बहुत दूर शहर के उस पार I see a young man in a garret. Garret होता है बच्चों कि बहुत ही अटारी को कहते हैं, दुछत्ती, है ना, बहुत अंधेरा सा कमरा, छोटा सा कमरा होता है, उसको गैरेट कहा जाता है, जहाँ बहुत छोटा सा हो, दुछत्ती भी कहते हैं उसको, अटारी भी बहुत से लोग कहते हैं, ठीक है। <clears throat> तो वो कहता है कि शहर के में मैं एक आदमी को देख सकता हूँ जो कि अटारी पे बैठा है, दुछत्ती में, यानी कि एक डार्क छोटे से कमरे में बैठा है। He is leaning over a desk covered with papers, और वो एक डेस्क के ऊपर जो पूरे पेपर से भरी हुई है उसके ऊपर झुका हुआ है। And in the glass by the by his side there is a bunch of withered violets. Withered होता है मुरझाए हुए, और वायलेट फूल होते हैं एक तरह के, है ना, काइंड ऑफ फ्लावर। और उसके पास जो ग्लास रखा हुआ है उसमें बहुत ही मुरझाए हुए फूल रखे हैं। His hair is brown and crisp, उसके बाल जो है भूरे हैं और क्रिस्प हैं, मतलब बहुत ही सूखे हैं, क्रिस्प है। And his lips are red as a pomegranate, और उसके होंठ जो हैं अनार की तरह लाल हैं। And he has large and dreamy eyes, उसकी बड़ी बड़ी जैसे सपना देखते हुए ड्रीमी आइज़ हैं बहुत। And he is trying to finish a play for the director of the theatre. और वो एक थिएटर है, एक, एक थिएटर होता है ना जहाँ पर लोग नाटक करते हैं, है ना, तो थिएटर के एक डायरेक्टर के लिए एक नाटक को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है, यानी कि उनके लिए एक नाटक लिख रहा है, उसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। But he is too cold to write any more, लेकिन वहाँ इतनी ठंड है कि, कि वो आगे लिख नहीं सकता। There is no fire in the grate, grate कहते हैं अंगीठी को, और अंगीठी में कुछ आग भी नहीं है। And her hunger has made him faint, और वो भूख से फेंट हो गया है, बेहोश हो गया है, ठीक है, यानी कि वो दूसरा काम दे रहा है अबाबील को। I will wait with you one night longer, said the swallow who really had a good heart. और जो सोलो जो था, अबाबील चिड़िया, जिसके कि वाकई में एक अच्छा दिल था, उसने कहा कि ठीक है, मैं एक रात तुम्हारे संग और रुक जाऊंगा। He asked if he should take another ruby to the young playwright. Playwright कहते हैं नाटक जो लिखते हैं, नाटककार को। और उसने कहा कि अगर तुम जो हो एक दूसरा जो है माणिक जो है लाके उस नाटककार को दे दो तो। Alas I have no ruby now. और उसने कहा कि अब तो मेरे पास रूबी है नहीं, प्रिंस ने कहा, है ना। उसको लगा कि फिर दूसरा रूबी उस नाटककार को भिजवाएगा, लेकिन प्रिंस ने कहा I have no ruby now, अब तो मेरे पास रूबी है नहीं। Said the prince, my eyes are all that I have left, और जो मेरे पास अब बचा है उनमें से बस मेरी आँखें हैं। They are made of rare sapphire, तो ये बिल्कुल रेयर जो बहुत कम मिलता है ऐसे नीलम से बनी हुई हैं, बहुत ही कॉस्टली होता है बच्चों वो। Which were, see the next page, which were brought out of India's thousand years ago, और जो वो नीलम जो मेरी आंखों की जगह लगा हुआ है वो हज़ारों साल पहले भारत लाया गया था। He ordered the swallow to pluck out one of them and take it to the playwright. उसने उसने चिड़िया को ऑर्डर किया कि भाई तो मेरी आँख एक निकाल लो जो कि नीलम से बनी थी और उस नाटककार को दे दो। He will sell it, वो उसको बेच देगा, टू the jeweller, वो उसको एक सुनार को बेच देगा। And buy fire food and finish his play, he said. और अपने लिए फायर वुड ले लेगा वो, लकड़ी, ठंडे मतलब लकड़ी ले लेगा जलाने के लिए और अपना प्ले जो है नाटक ख़त्म कर लेगा। Dear prince, said the swallow, I can not do that, and he began to weep. और उसने कहा कि प्यारे प्रिंस, मैं ये नहीं कर सकती कि तुम्हारी आंख निकाल लूँ, है ना। और वो रोना शुरू कर दिया। Swallow swallow little swallow, said the prince, do as I command you. और उसने कहा कि अबाबील अबाबील, छोटी अबाबील, वैसे ही करो जैसे मैं तुमको आदेश दे रहा हूँ, क्योंकि वो तो प्रिंस था ना, आदेश देने का तो आदि होगा। So the swallow plucked out the prince's eye and flew away to the young man's garret. और फिर जो है अबाबील ने उसकी आंख निकाल ली और उस यंग मैन का जो अंधेरा कमरा था ना, गैरेट, अटारी, वहाँ की तरफ उड़ गया। It was easy enough to get in, और उसके अंदर जाना बहुत ही ईजी था उस, उसके कमरे के अंदर। As there was a hole in the roof, क्योंकि छत में जो थे उसकी एक छेद था, तो वहाँ से वो होता हुआ बड़े आराम से उसके पास चला गया। Through this he darted and came into the room, और उस, उस होल के थ्रू उसने अपने आप को पुश किया। डार्टेड होते हैं पुश हिमसेल्फ, है ना, अपने आप को धक्का देना, और उस छेद के थ्रू उसने अपने आप को धक्का दिया and came into the room, और कमरे में आ गया। The young man had his head buried in his hand, so he did not hear the flutter of the bird's wing. और उस आदमी ने जो थे अपना हाथों में अपना आ, पूरे सर को झुकाया हुआ था, हाथों के अंदर सर झुका हुआ था उसका, है ना। होता नहीं लोग जैसे हेड डाउन करते हैं, आप लोग क्लास में बिल्कुल सर हाथों के अंदर लेके हेड डाउन कर लेते हैं, वैसे ही तो उसने भी वैसे ही किया होता, अपना सर बिल्कुल हाथों के अंदर फंसाया हुआ था। So he did not hear the flutter of the bird's wing. Flutter होता है फड़फड़ाना, तो इसलिए वो चिड़िया के पंखों की फड़फड़ाहट सुन नहीं सका। And when he looked up he found the beautiful sapphire lying on the withered violet. और जब वो उसने ऊपर देखा तो उसने उसको एक बहुत सुंदर सा नीलम जो है, जो उसके मुरझाए हुए वॉयलेट के फूल थे, वो उसके पास में रखा हुआ था। उसने देखा, I am beginning to be appreciated, और उसने कहा कि अच्छा, मैं मेरे नाटक ये कुछ लग रहा है कि मेरी जो बिगनिंग है, मतलब नाटक की, मतलब नाटक मैंने लग रहा है अच्छा लिखा, जो उसने शुरुआत लिखी थी, और शायद किसी ने अप्रिसिएट किया, उसकी प्रशंसा की, और इसीलिए वो नीलम रख गया है यहाँ पर। He cried, this is from some great admirer admirer, और उसको लगा कि ये किसी मेरे प्रशंसक ने रखा है। Now I can finish my play, and he looked quite happy. और उसको जो है लग, उसने कहा कि अब मैं अपना नाटक ख़त्म कर सकता हूँ, और वो बहुत खुश दिखाई दिया क्योंकि वो नीलम बेच के लकड़ी वकड़ी खरीद लेगा, है ना, सब अपना सामान जो भी इसको ज़रूरत है। The next day the swallow flew down to the harbour, और अगले दिन जो थी, जो चिड़िया जो थी हार्बर की तरफ उड़ गई। हार्बर कहते हैं जो सी, समुद्र के किनारे किनारे जगह होती है ना, जहाँ पर जहाज रुकते हैं, बंदरगाह है ना, हार्बर, वो समुद्र के किनारे की जगह जहाँ पर जहाज रुकते हैं उसको हार्बर कहते हैं। तो वहाँ पर उड़ गई। He sat on the mast of a large vessel, और वो एक जो पाल पड़ा होता है ना जहाज पे, एक कपड़ा सा बड़ा लगा होता है तिकोना सा, उसको मास्ट कहते हैं, वो वहाँ पर जाके बैठ गए। And watch the sailors working, और जो जो सेलर होते हैं, जो नाव खेते हैं, है ना, जहाज चलाने वाले, उनका उनकी वो कैसे काम करते हैं ये देखने लगी। I am going to Egypt, और उसने कहा कि मैं तो इजिप्ट जा रही हूँ। Cried the sorrow cried the swallow, और सोलो ने कहा, बट नोबडी माइंडेड, और लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। And when the moon rose he flew back to the happy prince, और जब रात को हो गई और चंद्रमा ऊपर आया, उगा, तो जो है वो वापस हैप्पी प्रिंस के पास आई। I have come to bid you goodbye, he cried. और कहने लगी मैं तुमसे गुड बाय कहने आई हूँ, है ना। बिड का होता करना होता है ना किसी को विश करना, मैं तुम्हें गुड बाय विश करने आई हूँ। Swallow swallow little swallow said the prince, will you not stay with me one night longer. और उसने कहा अबाबील अबाबील छोटे अबाबील, क्या तुम एक दिन और नहीं रुकोगी मेरे संग? It's winter answer the swallow. और उसने कहा कि ये जाड़ा है। सोलो ने उत्तर दिया, and the snow will soon be here, और बहुत जल्दी बर्फ़ पड़ने लगेगी। In Egypt the sun is warm on the green palm trees. और इजिप्ट में वहाँ पर जो, जो हरे ताड़ के पेड़ हैं, पाम ट्रीज़ हैं, ताड़ के पेड़ हैं, उनमें जो है बहुत, उनके ऊपर बहुत सन, सन की गर्माहट दिखाई दे रही है, मतलब वहाँ पर गर्मी है और यहाँ पर तो स्नो पड़ने वाली, बर्फ़ होने वाली है। And the crocodiles lie in the mud and look lazily about them. और जो जितने मगरमच्छ है वो मट्टी पे निकल पलेटे हुए हैं, and look lazily about them, और बहुत ही आलसी ढंग से पड़े हुए हैं। आपने कभी आपने देखा होगा ना कि जब धूप निकलती है तो क्रोकोडाइल जो है वो बाहर निकल के एक दूसरे के ऊपर पड़े रहते हैं, सही लेजी आलसी के ढंग से। So now in the square below said the happy prince, there stands a little match girl. और उसने कहा कि स्क्वायर के नीचे एक जगह है, वहाँ पर स्क्वायर के नीचे से एक हैप्पी प्रिंस ने कहा कि there stands a little match girl, एक वहाँ छोटी सी मैच गर्ल खड़ी है। मैच गर्ल का मतलब है जो माचिस बेचती है। She has let her matches fall in the gutter, और उसकी जो है माचिस की तीलियाँ हैं, माचिस हैं, माचिस हैं, वो गटर में गिर गई, नाली में गिर गई हैं। And there they are all spoiled, वो सब बर्बाद हो गई है। Her father will beat her if she does not bring home some money, और उसके पापा उसको मारेंगे अगर जो है वो घर पैसा उनको बेच के नहीं ला पाई तो। एंड she is crying, और वो रो रही है इस ढंग से। She has no shoes और सी द नेक्स्ट पेज, और स्टॉकिंग्स, और उसके पैरों में जूते भी नहीं है और मोजे भी नहीं है। स्टॉकिंग्स कहते हैं लंबे मोजों को कहते हैं। And her little head is bare, और उसका छोटा सा सर जो है बेयर है, यानी कि बिल्कुल ढका नहीं है ठंडक में, क्योंकि वहाँ पर स्नो पड़ने वाला का मौसम आ रहा था ना, और ठंडक में ऐसे खड़ी है, जूता भी नहीं पहने, मोज़ा भी नहीं पहने, सर भी खुला है। Pluck out my other eye, और मेरी दूसरी आँख भी तोड़ लो, मतलब नीलम को तोड़ के निकाल लो, and give it to her, और उसको दे दो। और and her father will not beat her, और उसके पापा उसको फिर नहीं मारेंगे। देखिए वो तीसरा काम बता रहा है चिड़िया को prince. I will stay with you one night longer, said the swallow, but I cannot pluck out your eye, you would be quite blind then. उसने कहा कि मैं तुम्हारे संग रुक तो जाऊंगा, लेकिन मैं तुम्हारी अब आँख नहीं निकालूंगा, नहीं तो तुम पूरे अंधे हो जाओगे। Swallow swallow said the prince, do as I command you. और छोटे सोलो, अबाबील अबाबील, ऐसे करो जैसे कि मैं तुमसे कहता हूँ, मेरा आदेश मानो।
So he plucked out the prince's other eye and darted down with it. और उसने जो है दूसरी आँख भी निकाली एंड और he swooped past the match girl, और वो सूप पास्ट होता है कि नीचे नीचे उड़ा, है ना, उस लड़की के पास गया। And slipped the jewel into the palm of her hand, और पाम होता है हथेली, और उसने उसके हाथ की हथेली पे वो ज्वेल जो था उसकी नीलम, दूसरी आँख का जो नीलम था उसके हाथों में दे दिया। So he what a lovely bit of glass, और वो कितना प्यारा शीशे का टुकड़ा है, क्योंकि वो छोटा बच्चा था, वो तो नहीं जानता था कि इतना सफ़ायर, इतना महँगा, गरीब घर के बच्चे कैसे जानेंगे, है ना। तो cried the little girl and she ran home laughing, और वो हंसती हुई अपने घर गई। Then the swallow came back to the prince, और फिर सोलो जो था वापस राजकुमार के पास आया, वो मूर्ति के पास। You are blind now, अब उसने कहा चिड़िया ने उससे, अब तुम अंधे हो गए हो, so I will stay with you always, तो इसलिए अब मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूँगा। यानी कि उसने इजिप्ट जाने का इरादा जो था छोड़ दिया। No little swallow, said the poor prince, you must go away to Egypt. और उसने प्रिंस ने कहा कि नहीं सोलो, तुम्हें जा, जाना चाहिए Egypt. No, I will stay with you always, said the swallow. उसने कहा कि नहीं, मैं तुम्हारे संग हमेशा रहूँगा। And he slept at the prince's feet, और वो प्रिंस के राजकुमार के पैरों के तले सो गया। All the next day he sat on the prince's shoulder. अगले दिन वो पूरा प्रिंस के कंधे पे बैठा रहा, प्रिंस की जो मूर्ति का थी उसके कंधे पे बैठा रहा। And told him stories of what he had seen in strange lands, और उसको कहानियाँ सुनाता रहा कि उसने जो भी स्ट्रेंज लैंड में, अजीब से लैंड में जो जो कहानियाँ देखा था वो सब कहानियाँ सुनाता रहा। Dear little swallow, said the prince, you tell me of marvellous thing. और उसने कहा कि प्यारे छोटे अबाबील, तुमने मुझे बहुत शानदार चीज़ों के बारे में बताया है, मार्वलस, बहुत बढ़िया चीज़ों के बारे में, शानदार चीज़ों के बारे में बताया है। But more marvellous than anything is the suffering of man and woman. लेकिन उससे भी ज़्यादा जो क्या है कि लोगों की कष्ट, आदमी औरतों की कष्ट। There is no mystery so mystery so great as misery. दुख से बड़ा जो है कोई रहस्य नहीं है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम दुख है। उसने कहा फ्लाई ओवर my city, मेरे शहर के ऊपर उड़ो little swallow, and tell me what you see there, और मुझे बताओ कि जो तुम देख सकते हो। अब क्योंकि उसकी आंखें सफ़ायर निकल गए थे तो वो देख नहीं सकता था, तो कह रहा था कि तुम मुझे देख के बताओ। So the swallow flew over the great city and saw the rich making merry in their beautiful houses. और उसने जो फिर जो था सोलो जो था पूरे शहर के ऊपर उड़ा और उसने कहा कि जो रिच थे, जो अमीर लोग थे, वो खुश अपने सुंदर सुंदर घरों में खुशियाँ मना रहे थे। मैरी होता है खुशियाँ मना रहे थे। While the beggars were sitting at the gates, बल्कि जो भिखारी जो थे वो लोगों के एक दूसरों के गेट पर बैठे हुए थे, नेचुरली भीख मांगने के लिए ना। He flew into dark lanes, फिर वो जो था अंधेरी गलियाँ जो थी शहर की, मतलब यानी कि गंदी गलियाँ है ना, अंधेरी गलियाँ जहाँ पर प्रॉपर लाइट नहीं थी, वहाँ उड़ा। And saw the white faces of starving children looking out listlessly at the black street. और वहाँ पर उसने लिस्टलेसली होता है बिल्कुल निरुत्साहित, जिसमें उत्साह ना हो, और स्टार्विंग चिल्ड्रन होता है भूखे बच्चे। और उन अंधेरी गलियों में उसने देखा बच्चों के, भूखे बच्चों के सफ़ेद फेस, है ना, मतलब सारा रंग उड़ा हुआ था भूख की वजह से, और बिल्कुल निरुत्साहित से बैठे होते ब्लैक काली काली सड़कों पे। Under the archway of a bridge, arch होता है बच्चों जो कर्व होता है ना, घुमाव घुमाव होता है, सी की तरह जो कर्व होता है ना, जो इसको ऐसे पुल ऐसे घूमता हुआ मुड़ता है तो उसको आर्च ऑफ अ ब्रिज कहते हैं। तो और उस घूमते हुए ब्रिज के नीचे two little boys were lying in in each other's arm to try and keep themselves warm. उसके नीचे दो छोटे लड़के बैठे थे और एक दूसरे से चिपके हुए थे ताकि एक दूसरे की गर्मी महसूस कर सके, यानी कि वो लोग, उन लोग को बहुत ठंड लग रही थी और उनके पास प्रॉपर चीज़ नहीं थी ढकने के लिए, तो एक दूसरे से चिपके हुए थे। How hungry we are, और वो बच्चे आपस में कह रहे थे हम लोग कितने भूखे हैं। You must not lie here, और तुमको यहाँ पर नहीं लेटना चाहिए। शाउटेड द वॉचमैन, और, और जो वॉचमैन था किसी बड़े घर का, जो गेट पे खड़े होते हैं ना वॉचमैन, दरबान, तो उसने कहा कि यहाँ पर नहीं लेटो। And they wandered out into the rain, और उनको बारिश में बाहर निकाल दिया उसने, दरबान ने। Then he flew back and told the prince what he had seen, और फिर वो अबाबिल चिड़िया वापस गई और तो जो कुछ भी देखा उस प्रिंस को बता दिया। I am covered with fine gold said the prince, और प्रिंस ने कहा कि मेरा जो बॉडी है, है उस पर लेड के ऊपर यानी कि पूरा सोने की परत लगी हुई है। You must take it off leaf by leaf, और तुम इसकी एक पत्ती पत्ती करके इसको निकालो। And give it to the poor, और गरीबों को दे दो। The living always think that gold can make them happy, जो जिंदा लोग हैं, जो लिविंग बींग्स है, वो, वो हमेशा ये सोचते हैं कि सोने से वो खुश हो सकते हैं, अगर सोना मिल जाएगा तो वो खुश हो जाते हैं इससे, तो तुम उनको दे दो। Leaf after leaf of the fine gold the swallow picked up, और एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, ऐसे जो है धीरे धीरे अबाबिल चिड़िया जो उसके सोने की परत चढ़ी थी वो निकालती गई। Till the happy prince looked quite dull and grey, और तब तक निकालती गई जब तक कि वो हैप्पी प्रिंस था बिल्कुल ग्रे रंग का नहीं दिखने लगा और डल एकदम, है ना, उसकी मूर्ति सोने की जगह एकदम सारा कुछ निकाल लिया तो एकदम उसका लेड की बनी हुई थी तो लेड निकल आया तो जो ग्रे कलर का होता है। Leaf after leaf of the sea.
Fine gold he brought to the poor, और एक एक सोने की परत निकाल के वो गरीबों को देता रहा। And the children faces grew rosier, और बच्चों के जो चेहरे थे रोज़ की तरह खिल गए। And they laughed and played in the street, और वो हंसने लगे, खेलने लगे। We have bread now they cried, और कह रहे थे अब हमको खाने की रोटी है कम से कम। Then the snow came, और फिर जो थी बर्फ़ पड़ने लगी। And after the snow came the frost, और जब जब बर्फ़ पड़ी उसके बाद जो था पाला पड़ा, फ्रॉस्ट होता है पाला पड़ा, ठंडक होती है ना, पाला पड़ता है वही। The streets looked as if they were made of silver, और सड़कें ऐसे लग रही थी जैसे कि वो चांदी की बनी हुई है, क्योंकि सब तरफ बर्फ़ बर्फ़ थी इसलिए। Everybody went about in furs, और जो भी बाहर निकले थे अपने फ़र के कपड़े पहने हुए, रोएदार मतलब ऊनी कपड़े फ़र के मोटे मोटे पहने हुए थे। And the little boys wore scarlet caps and skated on the ice, और छोटे लड़के जो थे वो स्कारलेट कैप्स पहने हुए थे, मतलब खुद गहरे लाल रंग की टोपी लगाए हुए थे और बर्फ़ पे स्केटिंग कर रहे थे। The poor little swallow grew colder and colder, और बेचारी वो छोटी सी चिड़िया थी वो उसको वो उसको ठंडक लगती गई और ठंडक लगती गई। But he would not leave the prince, लेकिन उसने प्रिंस का साथ नहीं छोड़ा। He loved him too well, और वो उसको प्यार करती थी। He picked up crumbs outside the baker's door when the baker was not looking, और उसने जब बेकर जो होता है ना, जो बेकरी में जो केक बनाता है, तो जब वो नहीं देखता था तो वहाँ से वो रोटी के टुकड़े, क्रम्स कहते हैं, रोटी के छोटे छोटे टुकड़े उठा के मतलब अपने खाने के लिए अरेंज करती थी वो चिड़िया। And try to keep himself warm by flapping his wings, और अपने पंख फड़फड़ा कर अपने आप को गर्म रखती थी। और क्योंकि बर्फ़ पड़ने लगी थी, बहुत ठंडा हो गया था। But at the last he knew that he was going to die, लेकिन अंत में उसको पता चल गया था कि अब वो मरने वाली है ठंड की वजह से, है ना। He had just enough strength to fly up to the prince's shoulder once more, और सिर्फ उसके पास इतनी ताकत बची थी कि वो जो है प्रिंस के कंधे तक उड़ सके। ठीक है, so goodbye dear prince, और उसने प्रिंस से कहा कि गुड बाय। ही मर्मर्ड, और उसने बुदबुदाया चिड़िया ने। Will you let me kiss your hand, क्या तुम मुझे अपने हाथों पे एक किस करने दोगे, चुम्बन लेने दोगे। I am glad that you are doing, you are going to Egypt at last little swallow. और जो मूर्ति थी हैप्पी प्रिंस की, उसने कहा कि मैं खुश हूँ, I am glad, glad होता है खुश होना, कि तुम आ, आ, अपने फाइनली अपने इजिप्ट जा रही हो। छोटी बाबील सेड the Prince, और ये उस प्रिंस ने कहा you have stayed too long here, और यहाँ पर तुम बहुत दिनों तक रुक गए। But you must kiss me on my on the lips, लेकिन तुमको जो है फॉर I love you, और उसने कहा कि तुमको जो है मेरे होठों पे किस करना चाहिए, क्योंकि फॉर होता है because, क्योंकि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ। It is not to Egypt then I am going, said the swallow. उसने कहा कि नहीं, मैं इजिप्ट नहीं जा रही हूँ। I am going to the house of death, और मैं मृत्यु के घर जा रही हूँ, यानी कि मैं मरने वाली हूँ। Death is the brother of sleep, is he not. और उसने कहा कि जो मृत्यु है वो नींद का भाई है, और ऐसा नहीं है क्या। And he kissed the happy prince on the lips, और उसने जो हैप्पी प्रिंस के लिप्स पे, होठों पे किस किया। And fell down dead on his feet, और गिर के उसके पैरों पे गिर के मर गई। At that moment a curious crack sounded inside the statue, और जब वो जैसे ही गिरी तो उस, उस क्षण जो है एक बहुत ही अजीब सा क्रैक का साउंड, टूटने का साउंड जो है स्टैचू के अंदर से आया। As if something had broken, जैसे कि कुछ टूटा हो। The fact is that the leaden heart had snapped right in two, और वास्तव में ये था कि उसके जो लेड का हाथ, जो लेड शीशे का से जो हार्ट बना हुआ था प्रिंस का, वो दो टुकड़ों में टूट गया था। It certainly was a dreadful hard frost, और ये एक्चुअली में ये वास्तव में जो था ये वो ठंडे पाले की वजह से हुआ था। फ्रॉ हार्ड जो तो इतना भयंकर फ्रॉस्ट हुआ था, पाला पड़ा था, उसकी वजह से हुआ था। लेकिन वो शीशा टूट गया, मतलब उसका शीशे से बना दिल टूट गया। शीशा धातु होता है, शीशा नहीं, ठीक है। Early the next morning the mayor was walking in the square below in the company with the town councillors. और अगले दिन ही जो शहर का मेयर था वो अपने जो शहर के काउंसलर्स थे ना, जो उनको सुझाव देते थे, उनके दरबारी, उनके संग जो है वहीं पर टहल रहा था। As they pass the column, और जैसे ही वो उस कॉलम के पास से, खंबे के पास से क्रॉस हुए, he looked up at the statue, उन्होंने ऊपर मूर्ति को देखा। Dear me, how shabby the happy prince looks, he said. और उसने कहा कि कितने ब-, हैप्पी प्रिंस कितना भद्दे लग रहे हैं। शैबी होता है भद्दे दिखने, बुरा दिखना। How shabby indeed, cried the town councillors, who always agreed with the mayor, and they went up to look at it. और जो उसके जो काउंसलर्स थे, जो उसके साथ रहते थे मेयर के, वो हमेशा जो भी क-, मेयर कहता था उसी में हाँ में हाँ मिलाते थे। और उन्होंने भी कहा हाँ, how shabby Indeed, वास्तव में कितने भद्दा है। The ruby has fallen out of his sword, उसकी जो तलवार से वो, अ, माणिक गिर गया है। His eyes are gone, उसकी आंखें भी निकल गई हैं, ठीक है, क्योंकि उसने आंखें बांट दी थी ना अपनी। And he is golden no longer, अब तो वो गोल्डन भी नहीं दिख रहा है क्योंकि अपना जितना भी सोने की परत चढ़ी थी उसने वो भी गरीबों में बंटवा दी थी। सेड the mayor, और ये सब मेयर कह रहा है। In fact he is little better than a beggar, वास्तव में ये थोड़ा भिखारी से थोड़ा बस बेटर लग रहा है। वास्तव में प्रिंस की मूर्ति तो मतलब लही लग रही है। Little better than a beggar said the town councillor. और उसके जो काउंसलर्स थे, उस, उस, उसके काउंसिल के लोग, सभासद, तो उन्होंने भी कहा हाँ भाई बिल्कुल better than a beggar, little better than a beggar, एक भिखारी से थोड़ा अच्छा लग रहा है बस। And there is a actually a dead bird at his feet, और उन्होंने देखा कि, अ, उसके पैरों के पास एक मरी हुई चिड़िया भी पड़ी है। कंटिन्यूड द मेयर, और ये सब मेयर कंटिन्यू कह रहा है, है ना। We must really issue a proclamation that birds are not, proclamation कहते हैं घोषणा को, कहते हैं अनाउंसमेंट को।
और उसने कहा कि हम लोग को के वास्तव में एक अनाउंसमेंट करनी चाहिए कि that birds are not, see the next, ये देखिए है ना, ये उसके सभासद वो सब घूम रहे हैं, स्टैचू लगी हुई है, वहाँ पे एक चिड़िया पड़ी हुई है फोटो में। Birds are not allowed to be die here, कि चिड़ियों को यहाँ मरने की, मरने की अलाउ नहीं है, है ना। तो उसने कहा हम लोग को ये घोषणा कर देनी चाहिए कि यहाँ चिड़िया को मरना अलाउ नहीं है। And the town clerk made it made a note of the suggestion, और उसने जो उन्होंने सुझाव दिया उसको एक नोट बना लिया कि हाँ ये घोषणा करवानी है। So they pull down the statue of the happy prince, और उन्होंने फिर जो है हैप्पी प्रिंस की जो स्टैचू थी, मूर्ति, उसको खींच लिया, मतलब उतार लिया। As he is no longer beautiful, he is no longer useful, said the art professor of the university. और क्योंकि जो थी वो अब सुंदर भी नहीं थी और यूज़फुल भी नहीं थी, उपयोगी भी नहीं थी, और जैसा कि यूनिवर्सिटी के आर्ट प्रोफेसर ने कहा था, है ना, तो मूर्ति हटा ली गई वहाँ से, क्योंकि मूर्ति शहर की सुंदरता के लिए बनाई गई थी, है ना। ऐसी लिए लगती है ना कि बड़े लोगों की शहर सुंदर भी लगता है और बड़े लोगों का थोड़ा सा इज्जत भी लगती है, तो वो हटा दी गई। Then they melted the statue in a furnace, और फिर उन्होंने, फर्नेस होता है अंगीठी में, उस मूर्ति को पिघलाया। What a strange thing, और एक कुछ अजीब सी बात हुई। Said the overseer of the workman at the foundry. See the difficult word, overseer होता है जो निरीक्ष निरीक्षण करता है, है ना, जो निरीक्षक होता है वो ओवरसियर होता है। फाउंड्री होती है भट्टी, तो जो भट्टी का जो निरीक्षक था ना, जो बच्ची भट्टी पे काम करता था, उसकी देखभाल करता था, उसने कहा कितनी अजीब सी बात है, this broken lead heart will not melt in the furnace, कि इसका जो हार्ट जो शीशे का बना हुआ था यह भट्टी में भी नहीं पिघला। We must throw it away, और मुझको ये फेंक देना चाहिए। So they threw it on a dust heap where the dead swallow was also lying. तो उसने उस, इस, उसका हार्ट जो था राजा वो प्रिंस, हैप्पी प्रिंस का हार्ट वहाँ पर धूल के एक ढेर पे फेंक दिया जहाँ पर वो मरी हुई चिड़िया भी पड़ी थी। अब देखिए, bring me the two most precious thing in the city, said God to one of his angels. और उधर भगवान जो थे अपने एक परी से कह रहे थे, अपने एक दूत से, कि इस शहर की सबसे दो बेस्ट चीज़ें, सबसे जो कीमती चीज़ें हैं वो लेके आओ। And the angel brought him the leaden heart and the dead bird. और वो एंजल जो थी वो भगवान के पास पता क्या लेके, वो एक उस हैप्पी प्रिंस का जो शीशे धातु का बना हुआ हार्ट था, दिल था, और वो मरी हुई चिड़िया, क्योंकि वो सबसे प्रीशियस थे वो। You have rightly chosen, said God. और भगवान ने भी कहा कि हाँ तुमने बिल्कुल ठीक चुना। For in my garden of paradise this little bird shall sing for ever more, and in my city of gold the happy prince shall praise me. और उन्होंने कहा कि जो मेरे पैराडाइज होता है स्वर्ग है ना, हमारे जो स्वर्ग का जो बगीचा है उसमें ये चिड़िया हमेशा गाना गाएगी और ये जो हमारा सोने का शहर है, in my city of gold, जो उसमें हैप्पी प्रिंस जो है हमेशा मेरी प्रशंसा करेगा। और उनको भगवान ने बुला लिया। और ये oscar wilde ने लिख के बहुत अच्छी कहानी है और इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा। और I have uploaded question answers, difficult words of this lesson on the same channel. So work hard. Thank you.